भेट अर्पण क्या करें, जब कि तनमन धन तुम्हारे और पूजन क्या करें और देखें ये अध्भूत द्रिश्य है जब प्रधान मंत्री नरेंडर मोधी श्रमे वो जैते हैं कि हमारी परंपरा का उद खोष करते हैं सत्य में उजयते है अगर भारतिय परंपरा का महतवपूर केंदरबिंदू है तो महतवपूर केंदरबिंदू यह भी है जब अभिवादन करते हैं प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी श्रम जीवियों का श्रम साधकों का ये कर्मयोगी का सम्मान है राष्टर की तरफ से हमारे योगियों का, हमारे श्रमजीवियों का, हमारे श्रमसाधकों का और ऐसे आनेक उद्धरन हमने देखे हैं जब प्रधानमंतरी नरेंद्र मोदी ने श्रम की शक्ति को नमन किया है और ये नमन समूचिराष्ट का होता है जै अब उसकोल मुझे याद आता है वो दृष्ट जहां पर आप भी मौझूद थे कुम्ब के अवसर पर 2019 में जब उन्होंने पाउँ पकारे थे उन श्रमजीवियों के जिन्होंने कुम्ब में अपनी महतपूर्ण भूमी का अदा की थी उन सफाई कर्मियों के पाउँ पकारे थे उसके बाद नए संसत भवन के निर्माड के बाद जब वो श्रमजीवियों से मिले वो भी तस्वीरें स्पश्ट रूप से अभी ताजा तरीन है आपको याद होगा जब काशी कॉरिडोर का निर्माड हुआ था तो किस तरह से उन्होंने अपनी कुरसी हटा करके जितन पर एक बाद फिर से उन्हों जीवियों को सम्मान के तौर पर वो उनसे उनका हाल चाल जानते हैं उनके अनुभव को साजा करते हुए नजर आते हैं और एक कनेक्ट दिखाई देता है समाज के सबसे निशले व्यक्ति तक पहुँचने का जो कनेक्ट है प्रधान मंत्री का वो सबस्ट तौर पर बार बार ऐसी घटनाव से हमें सबस्ट तौर पर देखने को मिल जाता है ये श्रम का सम्मान है ये श्रम जीवियों का सम्मान है ये श्रम और निष्ठा का सम्मान है ये कर्मयोगी द्वारा श्रमयोगीयों को किया जा रहा अभिवादन है ये समुचे राष्ट का कृतग्यता ग्यापन है जो हमारे अट्टालिकाओं को हमारे प्रासादों को हमारे सपनों को हमारे बड़े बड़े डैम को हमारे आई टी पी यो कामिलक्स को हमारे इंटेरिस्टेशनल कंवेंशन सिंटर को बनाते हैं यह हमारे ऐएसे श्रमौ साधक हैं जो अपने पसीने से अपने जीवन के प्रतेक कर्म से इस राष्ट के निर्माण की एक-एक इट को और ज़्यादा सुसंजित करते हैं और ज़्यादा मजबूत करते हैं निश्चित तोर से आज ये कहा गया है कि उद्यमेन ही सिध्धनती कार्यारी न मनोरत है नहीं सुपतस से सिंहस से प्रविशनती मुखे मृगाह ये पौरुश है ये श्रम है ये साधना ही है जो की व्यक्ति को सफलता प्रवादान कराती है क्योंकि सोयह व्यक्ति के मुख में स्वेंग म्रिग नहीं पहुचता है ऐसी अनेक सूक्तियां हमारे सुभा सितान में कही गई है जो हमें प्राण-प्रण से हमेशा करेंड करने की प्रिड़ना देती हैं और इह श्रम और यह परिश्रम है, सफलता के नए सोपान बनाता है। केंद्रे में विश्र के भरण, पोशन की धारणा स्पश्ट तोर पर दिखाई देती है। इस नए ITPO कॉंप्लेक्स में जबाब जाएंगे, अंतरास्ट्य समारों का हिस्सा बनेंगे, तो आपको देश के अलग-अलग हिस्सों से कलाकृतियां हैं, जो वहां की संस्कृतियां हैं, वो भी छवियों के रूप में अपने आपको आपके साथ जोड़ते हुए नजर आए महान लोकतांत्रिक देश के रूप में ही देखा जाता है, भारत के संस्कृति और योग और जो दूसकी कलाएं हैं, वो उसकी आत्मा है, उसका मूल है, और उसके साथ में जब विदेशी, पर्यटकों, यहमानों को या फिर जो राश्टा ध्यक्ष उनको ये सपश्क तोर दिखाई देगा कि भारत वो कहता भी है, जो कहता है वेश्वस्तर पर उसको करके दिखाता है और जब वो ऐसे भवनों को भी राश्ट को समर्पित करता है